नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास oppo A77 है या 78 कोई भी फ़ोन है, तो अगर यहाँ पे आपका ऐप लॉक काम नहीं कर रहा है या फिर जो एक्सेस कोड आपने डाल रखा है हाइड एप्लीकेशन को देखने के लिए, वो एक्सेस कोड आपका काम नहीं कर रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो इसके लिए आप सबसे पहले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे ना ये जो प्राइवेसी का ऑप्शन है, प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे और ऐसे स्लाइड करेंगे और यहाँ पे आपको प्राइवेट सेफ का ऑप्शन देखने को मिलेगा। प्राइवेट सेफ पे आप क्लिक कर लेंगे या फिर ऐप लॉक पे क्लिक कर लेंगे, बात एक ही है। तो ये फेस लॉक से ही खुल गया, अदरवाइज़ आपको अपना ऐप लॉक एंटर करना पड़ता है। ऐप लॉक एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, जाना है सेटिंग पे। और सेटिंग पे जाने से पहले ना मैं आपको हिडन ऐप्स पे जाके दिखा देती हूँ कि जो भी एप्लीकेशन आपने हाइड कर रखी है उसको पहले अनहाइड कर लेंगे, इसके बाद बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे आप ऐप लॉक पे जाएंगे ना, सेटिंग पे, प्राइवेसी पासवर्ड पे, और अपने फ़ोन का जो भी ऐप लॉक डाल रखा है आपने या प्राइवेसी पासवर्ड वो एंटर करेंगे। प्राइवेसी पासवर्ड और ऐप लॉक सेम ही होता है। इसके बाद इस टाइप से ऑप्शन आएगा और अब आपको क्या करना है, टर्न ऑफ पासवर्ड पे क्लिक करना है। इसके बाद टर्न ऑफ पे क्लिक करेंगे, ऐप लॉक एंटर करेंगे तो ये टर्न ऑफ हो गया। टर्न ऑफ होने के बाद यहाँ पे आपको बैक करना है और एडिशनल सेटिंग पे जाना है और इसके बाद यहाँ पे बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन है, इस पे जाएंगे। इस टाइप से ऑप्शन आएगा, रीसेट फ़ोन पे जाएंगे। रीसेट फ़ोन पे जाने के बाद रीसेट ऑल सेटिंग्स, ये जो ऑप्शन है इस पे आप क्लिक करेंगे और अपने फ़ोन का लॉक एंटर करना है जो आप स्क्रीन खोलने के लिए करते हैं ना वो। तो मेरा दोनों ही सेम था तो मैंने एंटर कर दिया। अब रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करना है, दोबारा से क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे ना ऐसा है कि आपके फ़ोन का कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा, आपकी जो भी सेटिंग की प्रॉब्लम थी वो फिक्स हो जाएगी, ठीक है। जो भी सेटिंग आपको नई नई मिलती है नया फ़ोन परचेज़ करने पे, बिल्कुल वैसे ही हो जाएगा फ़ोन, बस यहाँ पे कुछ जो भी सेटिंग में एरर आ रही थी वो फिक्स हो जाएगी इसे क्लिक करने पे। अब यहाँ पे एक काम और कर सकते हैं आप, आप अपने फ़ोन को यहाँ पे रीस्टार्ट कर लेंगे। तो पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन, इससे आप ऐसे करके रीस्टार्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे अगर पावर ऑफ करने पे आपका ये वाला सिंगल बटन काम नहीं कर रहा, दोनों बटन दबाने पड़ते हैं, तो भाई इसकी भी वीडियो अलग से बना रखी है कि कैसे फिक्स कर सकते हैं स्विच ऑफ प्रॉब्लम को, तो उसकी वीडियो आप अलग से देख लेंगे। बाकी यहाँ पे एक बार रीस्टार्ट कर लेंगे। अब दोबारा से अगर आप ऐप लॉक सेट करेंगे ना तो आपका जो एक्सेस कोड वाली प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी, ठीक है। तो इस टाइप से आप सॉल्यूशन कर लेंगे अपनी प्रॉब्लम का। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।